Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Mithi. इस वीडियो में हम बात करेंगे क्यों हमें नीड है counter coercion coalition against China. China जिस तरीके से अपने ट्रेड सरप्लस को या ट्रेड को पॉलिटिकल टूल के तौर पर इस्तेमाल करता है दूसरी वल्नरेबल कंट्रीज़ के ख़िलाफ़, तो उन कंट्रीज़ को मिलके एक काउंटर कोएरेशन कोएलिशन क्यों नहीं बनाने लाना चाहिए चाइना के अगेंस्ट। एग्जाम्पल से हम बात करेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की। देखो ऐसा है कि Australia is the latest country to suffer from China trade coercion. How China Australia 2019 में अपना वन थर्ड एक्सपोर्ट चाइना को कर रहा था। ऑस्ट्रेलिया करीब 169 बिलियन ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स कमा रहा था चाइना को एक्सपोर्ट करके, जो उसका वन थर्ड था। ये केस हो गया एक्सपोर्ट डिपेंडेंसी का, और चाइना को ऑस्ट्रेलिया को इससे ट्रेड सरप्लस ही मिल रहा था, यानी जितना वो एक्सपोर्ट कर रहा था उससे कम ऑस्ट्रेलिया इंपोर्ट कर रहा, ठीक है, यानी ऑस्ट्रेलिया को ट्रेड सरप्लस है। इंडिया की बात करें तो इंडिया का जो केस था वो इंपोर्ट डिपेंडेंसी था कि इंडिया इंपोर्ट बहुत ज़्यादा कर रहा था और एक्सपोर्ट कम कर रहा है, तो ट्रेड डेफिसिट हो गया। लेकिन ऑस्ट्रेलिया का केस और सीरियस है, क्योंकि देखो ऑस्ट्रेलिया एक्सपोर्ट के मामले में अब चाइना पे पूरी तरीके से डिपेंडेंट है। अब दिक्कत क्या हुई, ऑस्ट्रेलिया क्वाड में भी इफेक्टिव है बहुत ज़्यादा, हुआ भी पिछले कुछ सालों में। मालाबार एक्सरसाइज की बात कर लो आप, जिसमें अभी ऑस्ट्रेलिया को भी लेने की बात हुई। ऑस्ट्रेलिया ने अभी हाल ही में चाइना के खिलाफ इंटरनेशनल फोरम में आवाज़ उठाई कि कोविड नाइन्टीन का इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए कि इसका ओरिजिन चाइना में कहाँ है कि नहीं है। तो चाइना ने इस ट्रेड सरप्लस को जो ऑस्ट्रेलिया एंजॉय कर रहा था उसको एक वीपन के तौर पर इस्तेमाल करने की सोची और अब वार्निंग इशू कर रहा है वो ऑस्ट्रेलिया को, और कई एक्शंस भी लिए हैं, मैं आपको बताऊंगा कैसे पॉलिटिकल टूल के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश की है ट्रेड को। चाइना पिछले कुछ दशकों में ऐसा ही करता आ रहा है। चाइना ये क्यों करता है, क्योंकि देखो ऐसा है कि ऑस्ट्रेलिया तो हार मान ही जाएगा, ऑस्ट्रेलिया तो एक टाइम पे आके हाथ खड़े कर ही देगा अपने, लेकिन इसका ऑब्जेक्टिव ये नहीं है। चाइना का ऑब्जेक्टिव ये भी है कि कहीं ना कहीं और कंट्रीज़ को मैसेज जाना चाहिए कि अगर आप हमें अपोज करोगे, चाइना को अपोज करोगे तो you will suffer और कोई भी आपको हेल्प करने नहीं आएगा। ऑस्ट्रेलिया ऐसा नहीं समझना चाहिए दुनिया को कि ऑस्ट्रेलिया है ठीक है क्या कर सकते हैं, अब ऑस्ट्रेलिया लास्ट होगा चाइना इसके बाद नहीं करेगा, ऐसा नहीं है। ये चीज़ बढ़ती जाएगी, चाइना और कंट्रीज़ के खिलाफ भी इस्तेमाल करने की कोशिश करेगा। जैसे आप इटली देख सकते हैं, कनाडा देख सकते हैं, मैं एग्जांपल बताऊंगा। और ये तो मैंने बात कर ली ट्रेड की। देखो अगर मैं और तौर तरीकों की बात करूँ तो चाइना आजकल फॉरेन सिटीजन्स को भी होस्टेज में लेने लग गया, बंदी बनाने लग गया दूसरी कंट्री पे प्रेशर डालने के लिए।
अभी क्या हुआ, ट्रेड डिस्प्यूट्स नॉर्मल है, इंडिया चाइना, हमारा और चाइना का ट्रेड डिस्प्यूट्स नॉर्मल है, हम ट्रेड डेफिसिट है हमारा चाइना के साथ, ठीक है, हमको मार्केट एक्सेस नहीं मिलती, ठीक है, ये बात अलग है, मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूँ। मैं इस वीडियो में बात कर रहा हूँ चाइना जिस तरीके से ट्रेड को पॉलिटिकल टूल के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। कैसे ऑस्ट्रेलिया की डिपेंडेंसी मैंने समझा दी आपको चाइना पे कितनी है। उस चाइना ने क्या कहा ऑस्ट्रेलिया को, अभी ये चौदह डिमांड्स है हमारी, पूरी कर दो इनको। कौन सी डिमांड है ये? एक डिमांड मैं आपको बताता हूँ, चौदह में से एक डिमांड ये थी कि ऑस्ट्रेलिया अपनी जो फ्री प्रेस है और जो अकेडमिक्स हैं जो चाइना का क्रिटिसिज्म करते हैं उनको चुप करा दें, उनको बंद करा दें, उनको समझा दें, उनका मुंह बंद करा दें। तो चाइना को क्या ज़रूरत पड़ गई इंटरनल अफेयर में आ, किसी के इंटरनली इंटरफेयर करने की? ये पॉलिटिकल डिमांड चाइना किस आ, आ, मतलब किस रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कह सकता है? किस कुछ तो बात होगी कि चाइना कहीं ना कहीं ट्रेड को लेके चल रहा है कि ट्रेड की वजह से हम ऑस्ट्रेलिया प्रेशर डाल सकते हैं और उसकी फ्री प्रेस को भी बंद करा सकते हैं। तो ये कोई पहला ऐसा तरीका नहीं है चाइना का, पिछले कई सालों में चाइना ऐसा करता आ रहा है। जैसे मैं और अगर बात करूं तो हाल ही में आपने सुना होगा कि चाइना के एक लियू जियाबो का नाम सुना होगा, चाइनीज़ जो थे वो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट थे चाइना में, और इनको अभी नोबेल पीस प्राइज़ मिला था नॉर्वे की तरफ से, नॉर्वे ही देता है जो। लेकिन चाइना ने नॉर्वे को पनिश करने की सोची क्योंकि ये जो लियू जियाबो थे ये ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट थे और चाइना में वन पार्टी रूल को ख़त्म करना चाहते थे, कोशिश की थी इन्होंने, हांगकांग के लिए भी ये बात करते थे, तो नॉर्वे पे प्रेशर डालने की कोशिश की। हाल ही में साउथ कोरिया ने थर्ड जो एयर डिफेंस सिस्टम है यूएस का वो डिप्लॉय किया, उस पर प्रेशर डालने की सोची चाइना ने, किया। हुआवेई की बात आप सबको पता है, हुआवेई की जो फाउंडर है, जो फाउंडर की जो बेटी है मेंग वनजाऊ, इनको इनके ऊपर कनाडा ने इन्वेस्टिगेशन चालू कर दिया था क्योंकि हुआवेई पे इल्ज़ाम लगा है कि ये एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ करते हैं, दूसरी कंट्री की इंफॉर्मेशन चाइना को देते हैं। यूएस ने भी बैन कर दिया हुआवेई को, कनाडा ने भी कर दिया, हाल ही में इटली ने भी कर दिया। लेकिन कनाडा से बदला लेने के लिए चाइना ने क्या किया, अब कनाडियन नेशनल्स को बंदी बनाने लग गया। तो ये एक्शंस चलते आ रहे हैं, ये नए नहीं हैं। लेकिन एक बात समझनी पड़ेगी कि चाइना कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलिया के केस में बिल्कुल अलग कर रहा है। देखा जाए तो कोई ट्रेड डिसएग्रीमेंट दोनों के बीच में नहीं है, लेकिन चूंकि ऑस्ट्रेलिया पॉलिटिकली चाइना के खिलाफ हो रहा है तो इसलिए वो ट्रेड को इसके तौर पर इस्तेमाल कर रहा है और ट्रेड वल्नरेबिलिटी का फ़ायदा उठा रहा है।
भले ही चाइना अपने मंसूबों में सक्सेस नहीं मिले, लेकिन कहीं ना कहीं एक सिग्नल दुनिया को जाएगा कि जो चाइना को अपोज करेगा उसको कॉस्ट भुगतनी पड़ेगी, उसको यहाँ पे जो है कॉस्ट झेलनी पड़ेगी और चाइना को इससे कोई कॉस्ट नहीं मिलेगी। जैसे चाइना ने अभी ऑस्ट्रेलिया पे कोरेशन की कोशिश की, कनाडा के फॉरेन नेशनल्स को बंदी बना लिया, चाइना को क्या इफेक्ट पड़ा? अब तक तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ा था और इसी वजह से चाइना ये रिपीटेडली करता आ रहा है, यही एक प्रूफ है। और दूसरा जो विक्टिम कंट्री है वो इसके बदले में कुछ भी नहीं कर पाता, करता है तो वो बहुत स्लो प्रोसेस रहता है। अब मैं आपको समझाता हूं कि इंडिया में और बाकी वेस्टर्न कंट्रीज में क्या फ़र्क है। देखो वेस्टर्न जो कंट्रीज हैं वो काफ़ी लिबरल है, वो क्या है पॉलिटिक्स और इकोनॉमी को अलग करके चलती है, ठीक है। मतलब वो लिबरल मंत्रा उनका है ट्रेड का कि पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक्स जो है अलग अलग चलेंगी और इकोनॉमिक्स में कभी भी जो पॉलिटिशियंस हैं वो कभी इंटरफेयर नहीं करेंगे। और इसी वजह से वेस्टर्न कंट्रीज चाइना के खिलाफ अब नहीं लड़ पा रही। भारत ने तो एलएसी पे दिक्कत हुई तो ऐप्स बैन कर दिए अभी, तो क्या उखाड़ लिया चाइना। और इंडिया में कौन सा क्या हो गया, आराम से कोई दिक्कत नहीं, स्मूथ प्रोसेस के जरिए हमने बैन कर दिया। वेस्टर्न कंट्रीज ऐसा नहीं कर सकती है क्योंकि वहाँ पे अब बिजनेसेस हाउसेस का डोमिनेंस रहता है, पॉलिटिक्स सॉरी उन दोनों के बीच में काफ़ी सेपरेशन रहती है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि पॉलिटिशियंस अपने बिजनेसमैन बिजनेस हाउसेस को बता सके कि आपको ये करना है, काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट रहता है, है ना, दोनों बिल्कुल अड़े हुए रहते हैं एक दूसरे के साथ। तो दिक्कत ये है कि ऑस्ट्रेलिया अब चाइना से जब इकोनॉमिक डिकपलिंग करने की कोशिश करे तो कैसे करे। ऑस्ट्रेलिया जो बिजनेस हाउसेज है वो ऑस्ट्रेलियन जो पॉलिटिक्स है उससे बिल्कुल सेपरेट है और डोमिनेंस इतनी है नहीं वहाँ के। अभी भारत ने तो अभी ठीक है, गवर्नमेंट ने सोचा कि ये ऐप्स को बैन कर देना चाहिए तो हमने कर दिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ा कि किसकी कितने जो है वहाँ पे एम्प्लॉयज़ हैं इंडिया में और पता जो भी है, लेकिन हमने कर दिया। तो इसी वजह से इंडिया को काफ़ी इजी लगता है चाइना के खिलाफ आवाज़ उठाना और बाकी कंट्रीज़ नहीं उठा सकती हैं। वेस्टर्न कंट्रीज़ को बहुत दिक्कत आती है। देखो आप ऑस्ट्रेलिया की बात करो, अभी तक तो हमने देखा कि कंट्रीज़ इंडिविजुअली रिस्पॉन्स दे रही थी, मतलब ऑस्ट्रेलिया ने कहा कि कर लो जो करना है, हम डरेंगे नहीं। इटली ने भी अभी हुए को बैन किया तो इटली ने भी अपनी तरफ से रिस्पॉन्स दिया। हर कंट्री देता है, कुछ तो रिस्पॉन्स देता ही है, जैसे कि कोई नॉर्मल ट्रेड डिस्प्यूट वैसे भी होता ही है। लेकिन ऑस्ट्रेलिया के केस में यहाँ पे देखा जाए तो मोरल सपोर्ट और कंट्री से मिला है, प्रैक्टिकल सपोर्ट भले इतना ना मिला हो। और इकोनॉमिक डीकपलिंग की बात हो रही है कि ऑस्ट्रेलिया पे इतना प्रेशर बनाना गलत है और हम अब चाइना से इकोनॉमिक डीकपलिंग को और फास्ट कर देंगे, मतलब चाइना की पे डिपेंडेंस अब ख़त्म कर देंगे। लेकिन एक बात याद रखना, इसका ग्राउंड लेवल पे कोई वो चाइना पे एक प्रेशर नहीं पड़ेगा, क्योंकि चाइना पे अगर प्रेशर पड़ता ही तो चाइना पहले ही समझ जाता। जब कनाडियन होस्टेज नेशनल्स को होस्टेज किया, ऑस्ट्रेलिया पे प्रेशर किया या फिर इंडिया पे प्रेशर जमाया, तो और कंट्रीज़ पे जो साउथ कोरिया पे किया प्रेशर जमाया, तो पहले ही समझ जाता, लेकिन समझा नहीं। तो कहीं ना कहीं इसका मतलब ये प्रोसेस स्लो है और हमको अब एक फास्ट जो है प्रोसेस चाहिए।
एक फास्ट प्रोसेस चाहिए हमको जिसमें हम चाइना को ये जो ट्रेड को पॉलिटिकल कोर्शन के तरीके से इस्तेमाल करने वाली जो चीज़ है उसको रोक सके, एक Counter-Coercion Coalition हम बना सके। अब ये जो Counter-Coercion Coalition आपको सुनने में लग रहा होगा कि काफ़ी ज़्यादा टफ होगा, कितनी कंट्रीज आएंगी, लेकिन ये बहुत ईजी है और फास्टर है। जैसे आपने क्वाड बनाया, क्वाड का कोई फिक्स मोटिव नहीं है, क्वाड का कोई एक, अ, डायरेक्शन नहीं है एक प्रॉपर कि हमको यही करना है, लेकिन क्वाड कितना एक्टिव है आप देख सकते हैं। और आप न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप देख लो, एमटीसीआर देख लो, तो ये है कुछ फोरम्स जिनसे हम सीख सकते हैं और चाइना के खिलाफ एक कोरिशन कोएलिशन बना सकते हैं। ये कोएलिशन करेगा क्या, मैं आपको बताता हूँ। हम जैसे मान लो कोएलिशन बना दिया, फिर क्या होगा कि जो कंट्रीज आएंगी, जैसे ऑस्ट्रेलिया आ गया, साउथ कोरिया आ गया, जापान आ गई, हम आ गए, तो हम मिलके क्या करेंगे, चाइना के खिलाफ काम करेंगे। कभी भी अगर ये ट्रेड कोरेशन का इस्तेमाल करता है वल्नरेबल कंट्रीज़ के खिलाफ, या धमकियां देता है कि ट्रेड जो हम ख़त्म कर देंगे उस कंट्री के साथ अगर चाइना के खिलाफ गया तो, तो ये जो चाइना धमकी देता है, ये जो पॉलिटिकल टूल के तौर पर इस्तेमाल करता है, इसके खिलाफ हम ऐड कर सकते हैं। कैसे? हम करेंगे विक्टिम को सपोर्ट। ये जो कोएलिशन होगा, जरूरी नहीं इसमें इंडिया ज्वाइन करेगा नहीं करेगा, लेकिन जो कोएलिशन है ये विक्टिम को सपोर्ट करेगा। जैसे ऑस्ट्रेलिया को सपोर्ट करेगा, जॉइंट डिक्लेरेशन लाएगा उसके सपोर्ट में, और उसमें साफ साफ कहेगा कि चाइना यहाँ पे गलत कर रहा है। जॉइंट डिक्लेरेशन एक चीज़ है, उसके बाद हम मटेरियल वेज में भी सपोर्ट देंगे। ये कोएलिशन क्या कर सकता है, जैसे ऑस्ट्रेलिया की अब जो एक्सपोर्ट चाइना पे कर रहा था वो अब ऑस्ट्रेलिया को कहीं ना कहीं नुकसान देगा, क्योंकि एक्सपोर्ट अब वो बंद हो जाएंगे या चाइना कोई भी ड्यूटी वूटी उन पर लगा देगा। तो ऑस्ट्रेलिया अब एक्सपोर्ट कहाँ करेगा, तो इन कोएलिशन में जो कंट्रीज़ हैं वो हेल्प कर सकती है, ठीक है आप हमारे मार्केट में हम आपको एक्सेस देते हैं तो आप आओ और अपने एक्सपोर्ट हमारे करो। तो ऐसा अगर सब मिलके करेंगे तो सबको नुकसान भी नहीं झेलना पड़ेगा और सबका फ़ायदा भी होगा, चाइना के खिलाफ काम भी हो जाएगा। जॉइंट एक्शन भी ले सकते हैं, जैसे आ, हमने ऑस्ट्रेलिया की मदद भी कर दी और चाइना कभी दोबारा ऐसा नहीं करे, क्योंकि ऐसा तो फिर चाइना को देखो अगर हम रिटेलिएट नहीं करेंगे तो चाइना समझेगा ठीक है चाइना तो कुछ भी कर लेगा, कोएलिशन उसकी मदद कर देगा, लेकिन चाइना को क्या हुआ, चाइना को क्या मिला, तो चाइना क्या है, हम ये कोएलिशन चाइना के खिलाफ रिटेलिएट कर सकता है, टैरिफ्स लगा सकता है ताकि चाइना दोबारा करने से बचे। तो पनिशेटिव एक्शन भी हमको लेना पड़ेगा। अब कुछ चीज़ें यहाँ पे देखो, अब कोएलिशन को ये साफ साफ दिखाना पड़ेगा कि हम अकेले नहीं हैं, हम सब साथ में हैं। चाइना जो है ऐसे इंडिविजुअल कंट्रीज़ को ऐसे अटैक नहीं कर सकता है और ये सोच, ये नहीं सोचेगा कि कोई इनकी मदद करने नहीं आएगा। तो ट्रेड वल्नरेबिलिटी का इस्तेमाल करके चाइना पॉलिटिकल प्रेशर के तौर पे इस्तेमाल नहीं कर सकता, ये एक सिग्नल जाना चाहिए। लेकिन अब कुछ इसमें डेंजर्स हैं जो अवॉइड करने पड़ेंगे। पहला तो ये मान लो कल कोएलिशन बन भी गया तो होता क्या है, देखो मान लो कोएलिशन ने कुछ सक्सेस हासिल कर ली, शुरुआत में हमने चाइना पे बहुत प्रेशर डाल दिया और चाइना ने जो है वो किसी कंट्री पे ट्रेड वल्नरेबिलिटीज़ का फ़ायदा उठाना बंद कर दिया। तो होता क्या है कि ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि अगर कभी फिर चाइना वापस एक्शन लेता है तो ही हम रिएक्ट कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि चाइना एक्शन नहीं ले रहा, लेकिन हम जो है रिस्पॉन्स दे रहे हैं बिना किसी मतलब के, ठीक है। मतलब हम रिएक्शन, उसने कुछ किया, कोalition ने रिएक्शन दे दिया, चाइना ने उसको नोट किया और दोबारा चाइना ऐसा ना करे, ऐसी हम उम्मीद कर लें। दूसरी चीज़, ये जो कोएलिशन होना चाहिए डिफेंसिव होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हर तरह के ट्रेड डिस्प्यूट्स में इंटरफेयर करने लग जाए। अभी इंडिया को चाइना में एक्सेस नहीं मिलता मार्केट का इतना, ये शिकायत रहती है इंडिया की चाइना के साथ हमेशा से। और चाइना के डोमेस्टिक रेगुलेशन भी बहुत स्ट्रिक्ट हैं, जैसे कोई भी फॉरेन बिजनेस करने आएगा तो वो जो फॉरेन बिजनेस है उनको डोमेस्टिक चाइनीज पार्टनर बनाना ही पड़ेगा। प्रॉब्लमेटिक है, ऑब्जेक्शनेबल प्रैक्टिसेस है, लेकिन ये उस चीज़ से डिफरेंस है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। चाइना अगर ट्रेड को पॉलिटिकल टूर के तौर पर इस्तेमाल करता है, अभी ऑस्ट्रेलिया से डिमांड की कि अपनी फ्री प्रेस को बंद कर दो, तो चाइना की क्या औकात की वजह से बोल रहा है ऑस्ट्रेलिया को कि बंद कर दो, तो वो क्यों कर पाए? क्योंकि कहीं ना कहीं ट्रेड वल्नरेबिलिटीज है ऑस्ट्रेलिया की, ये चीज़ वो नहीं कर पाए। नॉर्मल ट्रेड डिस्प्यूट्स हमेशा रहता है, जैसे जयशंकर साहब ने भी बोला था कि if we have trade we will surely have trade disputes. Trade है तो ट्रेड डिस्प्यूट्स भी होने ही होंगे, लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि जो पॉलिटिकल टूल के तौर पर इस्तेमाल करे जब चाइना, तो हम ये कोएलिशन फिर एक्शन ले सकता है। और क्या होता है, जैसे पॉलिटिकल प्रॉब्लम के तौर पर जो है ये उभर के ना है कि हम पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स को सोल्व करने लग जाए, जैसे चाइना अभी ह्यूमन राइट वायलेशन कर रहा है जिंगजियांग में उइगुर्स के खिलाफ और ताइवान को भी थ्रेट्स देता है, तो ये कोएलिशन उसके लिए नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि फिर हम फिर ये कोएलिशन चाइना को हर तरह से घेरने लग जाए और अपने पर्पस से ही बाहर चले जाए। और टूल्स हो सकते हैं बाकी चीज़ों के लिए, जैसे साउथ चाइना सी में हमको कंट्रोल करने के लिए क्वाड मिला, मालाबार एक्सरसाइज है, और भी चीज़ें हैं। अभी डी टेन ग्रुप आया निकल के यूके का, डेमोक्रेसी ऑफ टेन, ठीक है, टेन डेमोक्रेटिक कंट्रीज का ग्रुप है, जिसको फाइव जी ग्रुप भी बोलते हैं, कि हम अपना खुद का फाइव जी बनाएंगे। चाइना के फाइव जी जो है वही जो कंपनी है उन पर डिपेंडेंट नहीं रहेंगे। तो और चीज़ों के लिए और फोरम्स हैं, लेकिन ये जो ट्रेड का एस्पेक्ट इसकी मैं बात कर रहा हूँ, इसके लिए हमको काम करना पड़ेगा। वैसे भी अब देखो इकोनॉमिक डिकपलिंग शुरू हो चुकी है बहुत सी कंट्रीज और चाइना के बीच, लेकिन इसको फास्ट करना पड़ेगा और फास्ट तभी हो सकता है जब सब साथ में आ जाए और चाइना कुछ भी ना कर पाए, कुछ नेगेटिव ना कर पाए, ठीक है। तो इसकी पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगी। I hope आपको सबको समझ में आया होगा। Thanks for watching, जय हिंद।